तो ऐसी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए नीचे आप सभी को रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा होगा, उस पर क्लिक करके जो है आप हमारे चैनल के साथ बड़े आराम से जुड़ सकते हैं।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को ये बताने वाला हूँ कि सीनियर सिटीज़न का आप टिकट अपने मोबाइल से कैसे बुक कर सकते हैं, ट्रेन का टिकट। ठीक है, तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को इसी के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ट्रेन का टिकट बुक करने के लिए अगर आपको अपने मोबाइल से बुक करना है तो IRCTC application से जो है होता है। तो जो IRCTC का एप्लीकेशन है इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा, इस पर अकाउंट बनाना पड़ेगा, फिर उसके बाद जो है आप अपना टिकट बुक कर पाएंगे। इसके बारे में जो है मैं पहले बता चुका हूँ। ठीक है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो वो वीडियो जो है आप हमारे चैनल पे जाकर देख सकते हैं, और हो सकेगा तो मैं उस वीडियो का लिंक जो है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। ठीक, तो सबसे पहले जो है हमको IRCTC के एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो चलिए जो हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद जो है लॉगिन करना पड़ेगा, तो हम जो यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन है उस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद जो हमारा पिन है उसको टाइप कर देते हैं, और यहाँ पे कैप्चर जो है उसको जो है मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। तो चलिए जो है यहाँ पे कैप्चर टाइप हो चुका है, लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है थोड़ी सा करना पड़ेगा आपको इंतज़ार। अब उसके बाद जो है यहाँ पे ट्रेन वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उस पर जो है आपको कर देना है क्लिक। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो है बुक टिकट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर जो है आप सभी को करना पड़ेगा क्लिक। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो है सबसे पहले तो आपसे ये पूछेगा कि किस स्टेशन से जो है आप यात्रा या आप रिजर्वेशन करने वाले हैं। तो हम जो है यहाँ पे बिरसिंहपुर से गाजीपुर तक जहाँ तक जाने वाले हैं उस स्टेशन का नाम जो है आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो हम जो है यहाँ पे दोनों ही स्टेशनों का नाम लिख दिए। फिर उसके बाद जो है यहाँ पे पूछेगा तारीख, तो यहाँ पे जो है आप सभी को क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद जिस तारीख को जो है आप यात्रा करने वाले हैं उस तारीख को जो है यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो चलिए जो मैं उनतीस तारीख जो है यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ और ओके के बटन पे कर देता हूँ क्लिक। क्लिक करने के बाद जो है आप सभी को सीनियर सिटीज़न का टिकट जो है हम बुक करने वाले हैं। तो इसके लिए जो है आप सभी को क्या करना पड़ेगा कि यहाँ पे जो है आप सभी को जर्नल में जाके, कोटा में जाके जो है यहाँ पे, ठीक है, इसमें जो है आपको सीनियर सिटीज़न सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो चलिए जो हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आप सभी को सीनियर सिटीज़न का जो है आप सभी को ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पर जो है आप सभी को कर देना है क्लिक। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे ये लिखा हुआ देखने को मिल रहा है कि सीनियर सिटीज़न में किन लोगों को रखा जाता है। ठीक है, तो चलिए जान लेते हैं सीनियर सिटीज़न में किसको रखा जाता है। अगर आप महिला हैं तो आपकी उम्र जो है 45 हो या 45 से ऊपर हो, ठीक है, तो आप जो है सीनियर सिटीज़न में आ जाएंगे। एक बात ध्यान रखिएगा, फिर से जो है मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि अगर आपकी उम्र 45 वर्ष है या 45 वर्ष से ऊपर है तब आप जो है, अगर आप महिला हैं तो आप जो है सीनियर सिटीज़न में आ चुके हैं। अगर आप पुरुष हैं तो आपकी उम्र जो है साठ वर्ष या उससे अधिक होना चाहिए, तभी जो है आप सीनियर सिटीज़न में आएंगे। ठीक है, तो इस बात को जो है ध्यान रखना है। महिलाओं के लिए जो है पैंतालीस वर्ष और पुरुषों के लिए साठ वर्ष, साठ वर्ष या उससे अधिक या पैंतालीस वर्ष या उससे अधिक। ठीक है, तो यहाँ पे जो है हम ओके के बटन पे कर देते हैं क्लिक। दोस्तों ये चीज़ जो है आपको ध्यान रखना है और साथ, साथ ही साथ जो है आपको अपने आधार कार्ड को भी रखना पड़ेगा। वहाँ पे अगर आपसे टिकट टीटी जो है पूछता है कि आप अपना टिकट दिखाइए और फिर उसके बाद जो है बोलेगा कि आप अपना आधार कार्ड दिखाइए, तो आपके आधार कार्ड में जो है आप अगर महिला हैं तो आपकी उम्र जो है पैंतालीस वर्ष होना चाहिए या उससे ऊपर होनी चाहिए। अगर आप पुरुष हैं तो आपकी उम्र साठ या साठ से ऊपर होना चाहिए, उस आधार कार्ड में लिखा होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे जो है हमने ये दोनों चीज़ें जो है सेलेक्ट कर ली हैं और यहाँ पे सर्च ट्रेन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है आप सिंपल स्लीपर हो या टू एस हो या थर्ड, थर्ड एसी हो, चलिए हम जो है स्लीपर में जो है क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं कि उनतीस तारीख को जो है नौ सीटें जो है खाली है। दोस्तों यहाँ पे होता क्या है कि सीनियर सिटीज़न के लिए अलग से सीटें जो है बचा के रखती है रेलवे और उनका जो है कोटा अलग रहता है। तो ऐसे सिचुएशन में जो है अगर आप सीनियर सिटीज़न सेलेक्ट करेंगे तो आपकी संभावना अधिक रहती है कि आपकी जो टिकट जो है वो कन्फर्म हो जाए या आपको जो है टिकट मिल जाए। ठीक है, तो इसकी संभावना जो है बहुत ही ज़्यादा होती है। फिर उसके बाद जो है आपको सिंपल जैसे टिकट बुक करते हैं तो यहाँ पे जो है आप सभी को यहाँ उनतीस तारीख को हमको जाना है तो उनतीस तारीख यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे पैसेंजर डिटेल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, वहाँ पे क्लिक कर देना है और I agree के ऑप्शन पे जो है आपको कर देना है क्लिक। दोस्तों यहाँ पे जो है मैं आप सभी को ये भी बता देना चाहता हूँ कि सीनियर सिटीज़न का अगर आप टिकट बुक करेंगे ना तो आपको सीट तो मिल जाएगी, लेकिन यहाँ पे जो है आपको कोई भी पैसा जितना अमाउंट जो है लगता है टिकट बुक करने में, ठीक है, उतना अमाउंट ही लगेगा। कोई भी जो है यहाँ पे डिस्काउंट जो है आपको देखने को नहीं मिलता है सीनियर सिटीज़न के हों आप या ना हो। ठीक है, तो यहाँ पे जो है उतना ही पैसा लगेगा जितना जनरल कोटा का लगता है, उतना ही पैसा जो है यहाँ पे सीनियर सिटीज़न का भी जो है लगेगा। फिर उसके बाद जो है यहाँ पे ओके का बटन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे कर देना है क्लिक। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे ऐड न्यू का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद जो यहाँ पे आपको उस व्यक्ति का, उस पुरुष या उस महिला का नाम यहाँ पे लिखना है जिसका जो है आप टिकट कर रहे हैं। तो चलिए जो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कुछ भी, जैसे कि मैं जो है आर ए एम जी लिख देता हूँ। ठीक है, फिर उसके बाद जो यहाँ पे पूछेगा एज, तो उसकी एज जो है अगर पुरुष है तो उसकी एज जो है साठ से ऊपर होनी चाहिए। ठीक, तो हम जो है यहाँ पे साठ लिख देते हैं। अगर आप साठ से नीचे करेंगे ना तो यहाँ पे जो है नहीं लेगा। तो यहाँ पे ध्यान रखना है कि अगर पुरुष है तो साठ होनी चाहिए, अगर महिला है तो पैंतालीस से ऊपर होनी चाहिए। ठीक है, या पैंतालीस होनी चाहिए। फिर उसके बाद जो है हम मेल सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ पे। फिर उसके बाद जो है नेशनलिटी पूछ रहा है, बर्थ सेलेक्ट करने को बोल रहा है, तो इसको जो है हम रहने देते हैं। उसके बाद जो है ऐड पैसेंजर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर जो है आपको कर देना है क्लिक। क्लिक करने के बाद जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो नाम है वो ऐड हो चुका है। अगर कोई और भी साथ में है तो ऐड न्यू का ऑप्शन पे क्लिक करके उस सीनियर सिटीज़न के व्यक्ति या पुरुष या महिला का जो है यहाँ पे नाम लिख देना है और उसकी जानकारी भर देनी है। फिर उसके बाद जो है आपको नीचे की तरफ चले आना है। उसके बाद जो है आपसे पूछेगा यहाँ पे कि आप क्या इसको अपग्रेड करना चाहते हैं या किसी डब्बे में जो है अगर आप चाहते हैं कि उस डब्बे में जो है हमको टिकट मिले तो आप जो है सीट अगर किसी एस वन या एस टू में रखना चाहते हैं तो उसका नाम जो है यहाँ पे लिख सकते हैं। फिर उसके बाद जो यहाँ पे आपसे पूछेगा कि क्या आप जो है अपना पेमेंट जो है debit card, credit card, ATM या नेट बैंकिंग से करने वाले हैं तो पहला वाला ऑप्शन, या आप भीम यूपीआई से करना चाहते हैं तो दूसरा वाला ऑप्शन। फिर उसके बाद जो यहाँ पे पूछेगा इंश्योरेंस, ट्रैवल इंश्योरेंस, यानी कि यात्रा की बीमा अगर करवाना चाहते हैं तो आप यस पे क्लिक कर सकते हैं, अगर नहीं करवाना चाहते तो नो पे क्लिक कर सकते हैं। तो हम जो है यस पे क्लिक करके रिव्यू जर्नी का जो ये ऑप्शन है इस पर जो आपको कर देना है क्लिक। तो चलिए जो हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद जो यहाँ पे पूरी ही जानकारियाँ जो है हमारी दिखाई देंगी, कहाँ से कहाँ तक टिकट है, ठीक है, और हमारा जो यहाँ पे नाम दिखाई देगा, उम्र दिखाई देगा। फिर उसके बाद जो आप सभी को सिंपल नीचे की तरफ आ जाना है और यहाँ पे आने के बाद जो है आपको ये वाला जो कैप्चर है इसको जो है आपको यहाँ पे टाइप कर देना है, ठीक है। तो चलिए जो मैं इसको टाइप कर देता हूँ, डब्लू लिखा है स्मॉल लेटर में, डब्लू आई डी आई, ठीक है। यहाँ पे जो है हमने कैप्चर टाइप कर दिया। फिर उसके बाद जो प्रोसीड टू पे का ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है अब जो है आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अलर्ट लिखा हुआ है तो यस पे क्लिक कर देना है। अगर आप इसको पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। यस पे क्लिक करने के बाद जो है आपसे पूछेगा कि किस थ्रू जो है आप पैसा पेमेंट करने वाले। तो हम जो है यहाँ पे यूपीआई सेलेक्ट किए थे तो यहाँ पे जो है ये वाला ऑप्शन जो है हम सेलेक्ट कर लेते हैं। और यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद जो है हम गूगल पे से जो है पेमेंट करने वाले हैं तो यहाँ पे गूगल पे का ऑप्शन जो है यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे नीचे की तरफ पे का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, उस पर जो है आप सभी को कर देना है क्लिक। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आपसे पूछेगा गूगल पे का यूपीआई आईडी, तो यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। और क्लिक करने के बाद जो है आपको अपने गूगल पे का यूपीआई आईडी लिखना है और पे वाला जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है आपसे आपका पूछेगा यूपीआई पिन, वहाँ पे जो है आपको अपने गूगल पे को ओपन करना है। वहाँ पे एक लिंक आएगा तो वहाँ पे पे करने के लिए जो है एक ऑप्शन बना रहता है, वहाँ पे पे के ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो उसके बाद जो है आपसे आपका यूपीआई पूछेगा और यूपीआई से जब आप पेमेंट कर देंगे तो फिर से जो है आपको इसी पेज पे जो है वापस चले आना है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे ही आएंगे तो आपका टिकट जो है बुक हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से जो है आप सीनियर सिटीज़न का जो है टिकट बुक कर सकते हैं। पूरा जो टिकट मैं यहाँ पे बुक करके दिखाने वाला नहीं हूँ क्योंकि यहाँ पे जो है कोई भी यात्रा नहीं होने वाली है। मैं जो है यहाँ पे आप सभी को पूरा प्रोसेस जो है करके बता दिया हूँ, ठीक है। तो दोस्तों कुल मिलाकर इस वीडियो में केवल इतना ही था। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो जो आप सभी को अच्छी लगी होगी। पसंद आए तो लाइक करिएगा, कुछ भी कहना हो तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। चैनल अच्छा लगे तो चैनल को जो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।